कॉमेडियन और जूनियर आर्टिस्ट Tirthanand Rao ने मौत को गले लगाने की कोशिश की है। The Kapil Sharma show में दिग्गज अभिनेता नाना पाटेकर का किरदार निभाने वाले Tirthanand Rao बीते दिन फेसबुक पर लाइव आए और अपनी इस हालत का जिम्मेदार एक महिला को बताते हुए फिनाइल पी ली। फिलहाल अच्छी बात यह है कि उनकी जान बच गई। दरअसल उन्हें फिनाइल पीता देख उनके किसी सोशल मीडिया दोस्त ने नज़दीकी पुलिस थाने को कॉल किया था। कॉल के आते ही पुलिस एक्शन में आई और एक्टर के घर पहुंचकर उसे नज़दीकी अस्पताल ले गई। आज तक को दिए इंटरव्यू में हवलदार मोरे ने बताया कि कॉल के आने के बाद वो लोग सीधे मीरा रोड के शांतिनगर स्थित बिल्डिंग ग के फ्लैट नंबर 703 में पहुंचे। उन्होंने देखा कि फ्लैट का दरवाजा खुला था और एक कुत्ता कमरे में बैठा था। वे अंदर गए और देखा कि तीर्थानंद आधी बेहोशी हालत में पड़े थे। वे तुरंत तीर्थानंद को अस्पताल ले गए। तीर्थानंद ने फेसबुक पर लाइव के दौरान इस बात का दावा किया था कि उन्हें एक महिला ब्लैकमेल कर रही है। उन्होंने फेसबुक लाइव के दौरान कहा, कुछ महीनों पहले मेरी मुलाकात एक महिला से हुई थी। मुलाकात के बाद हम दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे। हम रिलेशनशिप में भी आए और लिव इन में रहने लगे। कुछ समय बाद मुझे पता चला कि वह महिला एक प्रोस्टिट्यूट है। मैंने जैसे तैसे उसे पीछा छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन वह मुझे डराने धमकाने लगी। उसने मुझ पर केस भी कर दिया। इस केस के चलते मैं अपने ही घर से भागता फिर रहा हूँ। फुटपाथ पर सोने को मजबूर हो गया हूँ। यही वजह है कि मैं खुद को खत्म कर लेना चाहता हूँ। इतना ही नहीं, तीर्थानंद ने यह भी दावा किया कि वह उस महिला की वजह से तीन चार लाख रुपए के कर्ज में डूबे हुए हैं। आपका इस स्टोरी पर क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। टीवी दुनिया के लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए ABV INDIA NEWS।